सूरत सभी ऐतिहासिक कथाओं में विश्व व्यापार के मानचित्र पर सूरत एक विश्व का महत्वपूर्ण बंदरगाह था। 1514 में अपनी गुजरात यात्रा के दौरान पुर्तगाली प्रवासी बारबोसा ने सूरत को सभी व्यापारिक वस्तुओं का महत्वपूर्ण केंद्र बताया है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बंदरगाह जो राजा को राजस्व दिलवाता था। मलाबार जैसे कई बंदरगाहों से यहाँ जहाज़ों का आना जाना था। बारबोसा के गुजरात में होने से पहले 1512 में पुर्तगालियों ने अकारण सूरत को जला दिया था और बार-बार समुद्री डाकुओं के हमले का सामना करना पड़ रहा था। एंटोनियो दा सिल्वरिया के नेतृत्व में पुर्तगालियों ने हमलावरों का सामना विरोध 300 घोड़े और 10,000 पैदल सैनिक के द्वारा किया था। पुर्तगालियों ने वर्ष 1531 में सूरत को दूसरी बार जला दिया था। ahmedabad के राजा मोहम्मद शाह तीसरे सूरत पे हो रहे ये बार-बार हमले से काफ़ी परेशान थे। परेशान होकर राजा ने बहुत ही मजबूत महल बनाने का आदेश दिया तुर्की सैनिक सफ़ी आगाह को, जिन्हें खुदावंद खान की उपाधि से विभूषित किया गया था और उन्हें महल बनाने के लिए एक पर्याप्त बजट दिया गया था। खुदावंद खान ने महल बनाने के लिए तीन विकल्पों का चयन किया था। उनका उद्देश्य था पुर्तगालियों से रक्षण और समुद्री डाकुओं से रक्षण। किले की दीवार की ऊंचाई 20 गज थी और प्रत्येक कोने में गुंबज थे। गुंबज की चौड़ाई 15 मीटर थी और उसकी ऊंचाई 12.2 मीटर थी। दीवार की मोटाई 4.1 मीटर थी। पुर्तगालियों के आक्रमण से बचने के लिए खुदावंद खान ने तोपें लगा के एक पर्याप्त व्यवस्था की थी, क्योंकि महाराज को एक मजबूत महल चाहिए था। चिनाई की घटक इकाइयों को लोहे की पट्टी के साथ बांधा या बांधा गया था। शीशे को पिघला के जोड़ों में भर दिया गया था। हालांकि किले के जीर्णोद्धार के दौरान उसके अनुसंधान और उसके उत्खनन और उसके अन्वेषण से पता चला है कि तुगलक वंश के दौरान तापी नदी पे एक किला था, जो अपेक्षाकृत वर्तमान किले से छोटा था। बाद में कब्जेदार द्वारा अपनी जरूरत के अनुसार बदल दिया गया, उस पर संशोधन किया गया और उसका विस्तार किया गया। वर्ष 2015 में गुजरात सरकार ने इस किले का जीर्णोद्धार और संरक्षण की जिम्मेदारी सूरत नगर निगम को सौंपी। सूरत नगर निगम ने किले का जीर्णोद्धार और संरक्षण करने के लिए सावधानीपूर्वक जांच की और सक्षम एजेंसियों को नियुक्त किया। यह ऐतिहासिक किला तापी नदी के किनारे एक एकड़ जमीन में फैला हुआ है। प्रत्येक कोने में 12.2 मीटर ऊंचा बड़ा गोल टावर है। महल के पूर्वी भाग में एक बड़ा दरवाजा है और उस पे लोहे के स्पाइक है। उसके अंदर के भाग में एक वास्तुशिल्प उपचार है। महल के चारों तरफ तापी नदी का पानी डाइवर्ट किया गया है ताकि कोई आसानी से महल में ना पहुंच सके। सूरत नगर निगम ने इस महल का जीर्णोद्धार काफ़ी अच्छी तरह से किया है। इस महल को एक महत्वपूर्ण पर्यटक स्थल में बदल दिया है।